और व्यूअर्स, इस समय हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान जुड़ रहे हैं, मनीष कश्यप। मनीष कश्यप जी, आपका अभिनंदन है News18 पर। मेरा सवाल पहला आपसे यही है कि आज आप नेता हो गए हैं और सिविल इंजीनियरिंग, उसके बाद यूट्यूबर और अब नेतागिरी, इसकी वजह क्या है?
आ, नेतागिरी तो सबसे बड़ी बात है कि अच्छे व्यू के लिए हो, अच्छे ध्येय के लिए हो तो अच्छी बात है। जैसे नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी का हर एक नेता करता है देश को मजबूत करने के लिए। तो मेरी माँ ने कहा कि मोदी जी के साथ मिलके जो है आप जो है मातृभूमि के लिए काम करो।
जी,
और manoj tiwari भैया जो है वो जब मैं जेल में था तो मेरे से जेल में भी मिलने आए थे। तो बहुत सारा बीजेपी के नेता जैसे विनोद तावड़े जी, सुशील मोदी जी और भी बहुत सारे नेता जो है आ, मेरे लिए आवाज़ उठाए थे जब मैं बुरे दिनों में था। तो तो माँ ने कहा और मैं जो है बीजेपी में शामिल हो गया।
लेकिन बीजेपी में तो आप शामिल हो गए हैं। माँ ने कहा, आपने अपनी माँ की बात को माना, माँ की बात मानना बड़ी अच्छी बात है।
हम्म। हाँ।
लेकिन एक बात बताइए कि आप तो खुद चुनाव लड़ने के मूड में थे और आप निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पे पर्चा भरने वाले थे, यूट्यूबर से आप पश्चिमी चंपारण सीट से निर्दलीय उम्मीदवार बनने वाले थे,
आ, देखिए मैं आ, देखिए मैं कुछ बिहार के लिए करना चाहता था और मेरा सिर्फ और सिर्फ इतना मकसद था कि tejashwi yadav जी जिस प्रकार से हम जैसे लोगों को फंसा के जेल में डाल के अपना जंगल राज का आ, बढ़ावा करना चाहते थे, तो मैंने तो जेल से जेल जाने से पहले ही कहा था कि सरकार गिरा दूंगा और उनकी सरकार को भगवान ने गिरा दिया। फिर जब मैं बाहर आया तो मुझे लगा कि ये सिस्टम जो है मुझे बार बार परेशान करेगा। अभी मेरे पास एक डॉक्यूमेंट्स आया है, मैं वो उसको आपके पास भेज दूंगा। अभी 10 दिन पहले तेजस्वी जी के कुछ लोग जो है मेरे ऊपर सीसीए लगाने के लिए जो है ना बेतिया के डीएम साहब को लेटर लिखे थे 10 दिन पहले, 10 दिन पहले। अब जरा सोचिए, अगर मुझे भारतीय जनता पार्टी कहती है कि आप चुनाव लड़ते हैं, चुनाव लड़के जो काम कीजिएगा उससे अच्छा है कि आप हमारे साथ मिलके वही काम कीजिए, बिहार को मजबूत कीजिए, बिहार के लिए आवाज उठाइए। तो मैंने सोचा क्या कि भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलके अगर आ, काम जो है मैं पहले अकेले जो है अगर 10 काम कर पाऊंगा तो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलके जो है मैं हजार नहीं, यूट्यूब पे तो आऊंगा मैं, और यूट्यूबर वाला जो है टैग जो है हमेशा मेरे साथ जुड़ा रहेगा।
तो यूट्यूब, यूट्यूब पे आना छोड़ देंगे अब?
और मुझे इस बात का गर्व है कि एक यू देखिए जेल तो जबरदस्ती पहुंचाया गया था।
लेकिन वहां से आप जेल भी पहुंच गए थे।
जेल तो tejashwi yadav जी किसी भी युवा को जो है बिहार में देखना तक पसंद नहीं करते हैं, किसी भी टैलेंटेड युवा को। वो चाहते हैं कि पूरे बिहार के युवा,
आपके पास बिहार से लेकर तमिलनाडु तक बड़े सारे केस दर्ज हुए आपके ऊपर,
देखिए तो फिर कोर्ट ने जो है एनएसए हटाया भी तो सही, मुझे एनएसए में बेल नहीं हुआ है, एनएसए में कोर्ट ने एनएसए को क्वेश कर दिया, मतलब खारिज कर दिया, खत्म कर दिया। और मद्रास हाई कोर्ट का मदुरई बेंच ने लिखा क्या, वो अपने जजमेंट में लिखा है कि एनएसए इनके ऊपर लगाया जाना दुर्भाग्यपूर्ण है।
लेकिन आप जब आप जेल में थे तो थोड़ा टूट भी गए थे, थोड़ा परेशान हो गए थे।
देखिए जब जब निरंकुश शासक जो है आ, किसी का दमन करे और पूर्ण रूप से दमन करने का प्रयास करे तो इंसान टूट जाता है।
आंखों में आंसू थे।
लेकिन मेरी ये ये
पर ये सब तो लोकतंत्र की बात करते हैं, ये सब कहते हैं कि जब हम 24 में आएंगे, जब मोदी को हराकर हम वापस में आएंगे तो लोकतंत्र बहाल कर देंगे इस पूरे देश में।
अरे ये कभी नहीं आएंगे, अरे ये कभी नहीं आएंगे, ये ये आएंगे तो पूरा लोकतंत्र खतरे में। ये संविधान की दुहाई देते हैं और सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार की बात करते हैं, समाजवाद की बात करते करते जो है सिर्फ और सिर्फ अपना तिजोरी भरते हैं। और आप बताइए, ऐसे अलोकतांत्रिक गठबंधन और अलोकतांत्रिक अगर पार्टी जो है नहीं होता, नहीं कैसे नहीं होता है?
पर गठबंधन कैसे अलोकतांत्रिक हो सकता है? लोकतांत्रिक गठबंधन ही है, आरजेडी और कांग्रेस का गठबंधन है।
अरे जो डायरेक्ट नहीं, जो डायरेक्ट कहते हैं कि भारत के संसाधन पे पहला अधिकार फलाना का है, ढिकाना का है, वो लोग अलोकतांत्रिक एकदम हंड्रेड परसेंट है। जो लोग जो है, अब बताइए, लालू जी के परिवार में जितने भी लोग जो है आज चुनाव लड़ रहे हैं, उनकी पहचान क्या है? सिर्फ और सिर्फ एक ही पहचान है कि वो लालू जी के लाल है, लालू जी की आ, बेटी हैं। आप बताइए कि बिहार में लालू परिवार ने पिछले 35 साल से एक भी मुसलमान का भला किया हो, एक भी यादव का भला किया हो, एक भी बिहार के युवा का भला किया हो, या एक भी किसी जात का भला किया हो, एक नेता का नाम बताइए इनके परिवार। ये लोग खुद अलोकतांत्रिक है।
जी मैं लौटता हूं इस सवाल के ऊपर, आ, मैं लौटता हूं इस सवाल के ऊपर, लेकिन आपको आपको क्या लगा, क्योंकि भारतीय सेना में आपके पिता रहे, उसका हिस्सा रहे, अभी भी आ, हैं वो, तो आप पे एनएसए लग गया, हालांकि कोर्ट ने आप उस एनएसए को हटा दिया हटा दिया, लेकिन जब ये सब कुछ हो रहा था तब आपकी मनोस्थिति क्या थी?
हम्म, हम्म, अभी भी है, अभी भी हाँ, हटा दिया, हाँ हाँ। देखिए, पहले तो जो केस पटना में दर्ज हुआ वो सारे के सारे केस में जो है मुझे रिहाई मिल गई, मतलब केस खत्म हो गया। कमाल की बात यह है कि tejashwi yadav जी की जिस दिन सरकार गिर रही थी उसके पांच दिन पहले वो मेरा सारा केस स्पीड ट्रायल में डाल दिए थे।
जी,
पता है आपको, मेरा सारा केस स्पीड ट्रायल में पटना कोर्ट में चला है। रेप का केस स्पीड ट्रायल में इन लोगों ने नहीं चलवाया, मर्डर के केस इन लोगों ने स्पीड ट्रायल में नहीं चलवाया, बालू माफियाओं के खिलाफ इन अरे उनको इसलिए दुश्मनी है कि वो नहीं चाहते हैं कि बिहार का कोई टैलेंटेड युवा जो है आगे आए, और अगर वो आगे आएगा तो युवराज का सिंहासन खतरे में पड़ जाएगा, इसलिए उन लोगों ने ऐसा किया।
पर आपसे इतनी दुश्मनी क्यों है tejashwi yadav को, आरजेडी को?
और मेरा सारा केस स्पीड ट्रायल में जो है, उस सारे केस में जो है मुझे बाइज्जत बरी कर दिया कोर्ट ने।
लेकिन आपने तो आरजेडी पर और उस सरकार पे बड़े सारे सवाल उठाए थे। अब नीतीश नीतीश के साथ, नीतीश बाबू के साथ तो अब आप खुद हो गए, यानी अब आप बीजेपी में हो गए, तो कैसे उठाएंगे?
आ, नहीं, नीतीश कुमार के खिलाफ मैंने जेल से निकलने के बाद कभी भी कुछ नहीं कहा है, आप देख सकते हैं और मेरे सारे वीडियो को देख सकते हैं। नीतीश कुमार में एक कमाल का खा नहीं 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 नहीं, नीतीश कुमार जी ने भरे मंच पे सभा में ये बात बोल दिया था कि अब तो तेजस्वी जी हैं, अब तो इनके नेतृत्व में हम सभी को काम करना है।
लेकिन उस सरकार के चेहरा तो वही था, मुखिया तो तेज, तेजस्वी थोड़ी थे, नीतीश थे।
तो बिहार के कुछ अधिकारियों को लगने लगा कि तेजस्वी का ही आदेश जो है ना वो सर्वमान होगा, तो इसलिए वो लोग जो है उनके आदेश को मानते हुए जो है हम लोगों को जो है भरपूर जो है प्रताड़ित, भरपूर फंसाने का प्रयास और हर चीज किए।
लेकिन हालांकि बाद में जो है कोर्ट ने जो है हमारे साथ इंसाफ किया और बाइज्जत बरी होके जो है आज मैं आपके सामने बैठा हूँ।
लेकिन लालू प्रसाद यादव के कई चेहरे, आ, मतलब लालू प्रसाद यादव के कई परिवार के चेहरे आ, मैदान के अंदर हैं। आपने उनकी बात भी की, रोहिणी आचार्य हैं, मीसा भारती हैं, tejashwi yadav हैं, तेजस यादव हैं, राबड़ी देवी पहले मुख्यमंत्री रही।
राबड़ी देवी मुख्यमंत्री रही, बिहार के लोगों को पता नहीं है पूरी जानकारी। राबड़ी देवी फाइनेंस मिनिस्टर भी रही है उन्नीस सौ संतानवे से लेके सन 2000 तक, ये तीन साल तक राबड़ी देवी फाइनेंस मिनिस्टर भी रही है। ये चीजें है।
जब मुख्यमंत्री रैली जो सरकार का मुख्य होते है तो फाइनेंस मिनिस्टर क्या बड़ी बात है।
और फाइनेंस मिनिस्टर मतलब कि आपको फाइनेंस की कुछ जानकारी ही नहीं है और आप मुख्यमंत्री के साथ साथ फाइनेंस मिनिस्टर। मान लीजिए कि कहीं माँ का अपमान नहीं करना चाहिए, किसी की भी माँ जो है आदरणीय और राबड़ी देवी जी भी मेरे लिए आदरणीय है, लेकिन लालू जी की अब मैं कहूं कि मेरी माँ जो है बिहार की मुख्यमंत्री बन जाए, मेरी माँ तो राबड़ी देवी जी से ज़्यादा पढ़ी है, राबड़ी देवी जी से ज़्यादा संघर्ष मेरी माँ की है, लेकिन मैं कहूं कि नहीं मेरी माँ जो है बिहार की मुख्यमंत्री बननी चाहिए। देखिए, जिसका जो काम है उसको वो काम करना चाहिए, जो जिस लायक है उसको उस लायक काम मिलना चाहिए। राबड़ी देवी जी मुख्यमंत्री बनने लायक थी क्या? कोई भी बिहारी अपने दिल पे हाथ रख के कहे, लेकिन लालू जी लालच में कि जेल में हम जा रहे हैं, किसी दूसरे किसी को मुख्यमंत्री बना देंगे तो दिक्कत हो जाएगा, अपनी वाइफ को बना के चले गए।
लेकिन मैं फिर आपकी जेल पर आता हूं। जब आप जेल गए, क्या आपको लगता है आप पे प्रताड़ना हुई तब?
एकदम बिल्कुल प्रताड़ना हुई। फिजिकल टॉर्चर जो है तमिलनाडु जेल में किसी ने नहीं किया, ये बात सत्य है, लेकिन मेंटल टॉर्चर तो मैं हुआ। अब जरा सोचिए, अठारह
आपको कभी लगता था बाहर आएंगे, आपको मुश्किल लग रहा है?
मुझे मुझे लगता था कि तीन चार साल कम से कम मैं जेल में रहूंगा कम से कम, और इस हिसाब से इन लोगों ने प्रयास भी किया था। सबको पता है कि वकील से माँ तो बहुत परेशान हो गई, माँ को बीपी का बीमारी हो गया, ये चीज़ है। और मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि कोई भी लड़का अपने लिए जो है ना किसी दूसरे किसी के माँ को प्रताड़ित ना करे। तेजस्वी जी जो है अपने लिए जो है ना मुझे प्रताड़ित किया और उस चक्कर में मेरी माँ भी प्रताड़ित हुई। एक दस बाई छः के कमरे में मैं 45 डिग्री टेम्परेचर में उस जेल में बंद था जिस जेल का स्थापना अंग्रेजों ने 1865 में कराया था, और उस सेल में बंद था जिस सेल में जो है भारत के अनेक सेनानी पे पूरा डिटेल मैंने देखा। और मुझे जो है मुझे इस बात का गर्व महसूस हुआ कि इन बिहार में जो है जो अंग्रेजी हुकूमत कायम करना चाहते थे उन लोगों ने मुझे उसी जेल में डाला जिस जेल में हमारे देश के स्वतंत्रता सेनानी थे।
लेकिन आप कह रहे हो किसी माँ का लाल जेल ऐसे ना जाए, उसके साथ इतनी प्रताड़ना ना हो, ये आप कह रहे हैं।
ना हो, नहीं होने।
अरविंद केजरीवाल भी तो किसी माँ के लाल है, वो जेल में।
देखिए, अगर मैं सुनिए सुनिए सुनिए, बीजेपी कभी नहीं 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 नहीं, बीजेपी कभी एजेंसियों का दुरुपयोग नहीं करती है।
अब बीजेपी पे आरोप है कि वो एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है, तो करेंगे यूट्यूब पे प्रोग्राम आप इस पे, ये दावे से कैसे कह रहे हैं आप?
ये देखिए, ये दावे के साथ इसलिए कहता हूं कि बीजेपी ने कभी भी किसी सही आदमी को जेल में नहीं डाला। मोदी जी
अच्छा, ये ये क्या है कि ये हिंदू मुसलमान हो रहा है इस chunav के अंदर?
कौन करता है? काहे राहुल गांधी करते हैं?
आ,
काहे नहीं राम मंदिर में इनविटेशन मिला तो काहे नहीं आ गए?
आप जाएंगे?
हाँ।
किसके पास?
आप जाएंगे राम मंदिर जाएंगे, कह रहे जाऊंगे।
हाँ तो अभी वायनाड का इलेक्शन हो गया, केरला में वायनाड का इलेक्शन हो गया, तो अब तो जइबे करेंगे। पहले काहे नहीं गए राहुल गांधी? ये लोग ये लोग फर्जी लोग हैं। ये लोग तो पहले तो ये ये लोग विदेश से आए हुए हैं। इन लोगों का नेशनलिटी जो है, एक्चुअल नेशनलिटी, नेशनलिटी तो इंडियन है, लेकिन एक्चुअल नेशनलिटी इंडियन है ही नहीं इनको, इन लोगों का। ये भारत को समझ नहीं पाए, आज तक भारत को समझ नहीं पाए, भारत के संस्कृति और संस्कार को नहीं समझ पाए। और आज जो है ये लोग कहते हैं कि सरकार बना लेंगे। जो राम को नहीं समझ पाए, भारत के संस्कृति और संस्कार को नहीं समझ पाए, वो कभी भी भारत में सरकार को अब नहीं बना पाएंगे।
अच्छा, एक अगला सवाल मेरा आपसे, क्या आपको लगता है कि आज के दौर की राजनीति के अंदर सोशल मीडिया का बड़ा इन्फ्लुएंस बढ़ गया है, और क्या आपको लगता है ये अच्छा भी और बुरा भी?
हम्म। देखिए, सोशल मीडिया आ, आ, मतलब कि 90 परसेंट अच्छा है, 10 परसेंट मैं बुरा कह सकता हूँ। सोशल सोशल मीडिया को अच्छा इसलिए कहूँगा नहीं, बहुत सारे जगहों पे सोशल मीडिया पे अश्लील कंटेंट है।
बुराई क्या है?
आ, बहुत सारे जगहों पे, जैसे बहुत सारे आ, रिपोर्टर का जो है एआई जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा बना दिया गया किसी ऐप को ऐड करते हुए, और कुछ चीज़ें जो है आ, गलत तरीके से प्रसारित भी हो जाता है, तो ये चीज़ है।
जी,
लेकिन सोशल मीडिया का एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि सोशल मीडिया ने अनेकों ऐसे लोगों को आवाज़ दिया जिनका आवाज़ कभी सुना नहीं जाता, तो ये चीज़ें हैं।
ये आपकी बात वाजिब है। चलिए, अब मैं कुछ नाम लूंगा और मैं चाहता हूं कि आप उनके बारे में जरूर बोलें। कन्हैया कुमार नॉर्थ ईस्ट में इस बार manoj tiwari के खिलाफ लड़ रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं उनके बारे में?
कन्हैया कुमार को जो है tejashwi yadav जी ने बिहार से भगा दिया, अभी यहाँ पे चुनाव लड़ रहे हैं। और
चुनौती होगी?
देखिए, पिछली बार आ, क, manoj tiwari जी तीन लाख नब्बे, क्या आपको पसंद है क्या?
आपको पसंद है कन्हैया? वैसे कन्हैया कुमार पसंद है आपको? मैं तो सवाल पूछ रहा हूं आपसे,
मैं भी आप ही से एक छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं, जो कभी देश हित की बात नहीं किया हो, एक बार भी मैंने नहीं देखा।
आपके प्रदेश के हैं, बिहार के हैं, इसलिए मैंने
देखिए वो आ, मतलब कि सिर्फ बिहार में उनका क्या चीज, किसके लिए आवाज उठाते हैं आप बताइए?
जैसे आप आवाज उठाते हैं वैसे वो भी आवाज उठाते थे।
बिहार में बाढ़ के लिए एक बार आवाज उठाए, बड़ा सा डिस्प्ले लगा हुआ है यहाँ पे, दिखा दीजिए। कोरोना में अस्पताल में एक फोटो उनका दिखा दीजिए, एक फोटो, सिंगल फोटो दिखा दीजिए।
अच्छा, एक शब्द कन्हैया कुमार के लिए एक शब्द।
बिहार नहीं नहीं, बिहार के गरीबों के लिए कभी आवाज उठाए, एक चीज दिखा दीजिए। चेयर पे बैठते हैं न्यूज चैनलों पे और सिर्फ मोदी जी को वो शब्द से अपमानित करते हैं जो शब्द का इस्तेमाल किसी भी प्रधानमंत्री के लिए नहीं।
लेकिन राहुल गांधी के बड़े क्लोज हैं, करीबी हैं उनके।
वो तो देखिए, पहले तो कम्युनिस्ट पार्टी के थे, वहां से भगा दिया गया। फिर tejashwi yadav जी ने बिहार से सुनिए, tejashwi yadav जी ने बिहार से भगा दिया, ठीक है।
नहीं, उन्हें लग रहा होगा कम्युनिस्ट पार्टी का कोई भविष्य नहीं है।
उसके बाद से दिल्ली आए, दिल्ली में कांग्रेस के कार्यकर्ता जो लोकल कार्यकर्ता है उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, वो भगा रहे हैं। और राहुल गांधी चाहते हैं कि भाई कुछ भी हो, हमसे ज़्यादा टैलेंटेड मत होना, हमसे नीचे ही रहना।
राहुल गांधी काहे नहीं उनको जो है बिहार से किसी सीट से लड़ा दिए, क्यों नहीं लड़ाए? जहां पे शीला दीक्षित को manoj tiwari जी हरा, हराए हैं, जहां पे manoj tiwari जी तीन लाख तिरानवे हजार वोट से जीते हैं, वहां पे बिहार से भगा के कन्हैया कुमार को भेज दिया गया। इस बार manoj tiwari जी साढ़े चार से पांच लाख वोटों के मार्जिन से जीतेंगे।
जी, तो आपके मित्र हैं तो आप ये दावा करेंगे।
नहीं तो ये वीडियो आप चला दीजिएगा, जीतने के बाद चार तारीख को चला दीजिएगा, ये बात सत्य है कि नहीं?
चलिए बिल्कुल चलाएं, बिल्कुल चलाएंगे। अच्छा, राहुल गांधी के बारे में आपके विचार क्या है एक लाइन में?
आ, बस इतना ही कहूंगा कि उनको भारत की राजनीति की कुछ समझ नहीं है और जब तक समझ आएगा तब तक उनका उम्र जो है नब्बे साल पार कर जाएगा।
लेकिन आप कह रहे हैं कि मैं गरीबी, वो तो कह रहे हैं, राहुल गांधी कह रहे हैं कि मैं गरीबी मिटा दूंगा।
ठीक है, तो अपनी सारी संपत्ति जो है देश से करना चाहिए, जो उनके पास जितनी भी संपत्ति है वो सारी संपत्ति देश के नाम पे कर दे, क्या वो करेंगे?
जी।
वो और, और सुनिए, गरीबी तो इनके पूर्वज भी मिटाते आए हैं।
सुनीता
का प्रयास खूब जो है फ्रांस में धुलाई होने जाते थे, अब बंडी जो है वो नए नए बंडी आते थे, उसके बाद से जो है इनके पिताजी, इनके दादाजी, इनकी दादी माँ, इनके दादी माँ के पिताजी, सब लोगों ने प्रयास किया, लेकिन गरीबी नहीं मिटी। गरीबी कब मिटी? जब एक गरीब का बेटा प्रधानमंत्री बना नरेंद्र मोदी जी 2014 से 2024 के बीच में, और दुनिया का अनेकों एजेंसी ने कहा कि 40 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठा के जो है हम लोग जो है मध्यम वर्गीय में लेके आए।
चल जी, अच्छा चलिए, मैं अब अगला नाम नरेंद्र मोदी था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आपकी लाइन, आपके शब्दों में
आ, देश का सबसे मजबूत प्रधानमंत्री और दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता, वो मैं नहीं कह रहा हूं, पूरा दुनिया कह रहा है।
दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता।
अमेरिका का जो एजेंसी कल कल सर्वे में बोला है क्या कि अमेरिका में नरेंद्र मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री की सख्त जरूरत है, अमेरिका की एजेंसी है।
सुनीता केजरीवाल के बारे में आप कुछ कहना चाहते हैं?
मुख्यमंत्री बनना चाहती हैं लेकिन उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहिए।
ठीक है, चलिए, आपने हमें समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपने कीमती समय दिया और मनीष कश्यप को जो है इतने बड़े रिपोर्टर हैं आप, यहाँ पे बिठा के जो है मेरा इंटरव्यू किया, इसके लिए मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद और आपको शुभकामनाएं आपकी नई पारी के लिए।
जय हिंद।
जय हिंद।